तो दोस्तों, Newzealand वर्सेस srilanka का मैच हो चुका है, जहाँ पर Newzealand ने बहुत शानदार पारी खेला और 25 ओवर्स के अंदर ही रन को चेस कर दिया, जिससे ये हुआ कि pakistan और Afganistan के लिए semifinal के दरवाजे लगभग बंद हो चुका है। और srilanka तो भाई चैंपियंस ट्रॉफी से भी लगभग बाहर हो चुका है। तो अभी के लिए srilanka को छोड़ दो। जैसे कि आपको पता है, pakistan का अगला मैच है इंग्लैंड के खिलाफ। तो उस मैच में pakistan के लिए यही अच्छा होगा कि pakistan पहले बैटिंग ले और उसके बाद एक बहुत बड़ा स्कोर बनाए, लेकिन उसके बाद भी उसे इंग्लैंड को 287 रन से हराना पड़ेगा। मतलब अगर pakistan 300 रन करते हैं तो इंग्लैंड को 13 रन पे, 400 पे, 112 रन पे इस तरफ से रोकना पड़ेगा, जो कि बहुत मुश्किल है। और अगर pakistan को पहले बॉलिंग करना पड़े तो उसे किसी भी हाल में 6 ओवर के अंदर रन चेस करना ही पड़ेगा। सो इसी से पता चल रहा है कि भारत के सामने Newzealand ही आने वाला है मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में semifinal खेलने के लिए। और Afganistan तो अब लगभग बाहर ही हो चुका है, उन्हें आज के मैच में एक miracle की ज़रूरत है, तभी वो लोग qualify कर पाएंगे, वरना लगभग Afganistan बाहर हो चुका है। सो अब देखना पड़ेगा कि हमेशा किस्मत के उम्मीद में रहने वाला pakistan क्या semifinal खेल पाता है या नहीं।